Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे से होंगे। अभी वो टाइम है जब बच्चों के पापा चले गए हैं ऑफिस, ऋषि चली गई है स्कूल और रिधि सोई है। ये वाले दिन कभी कभी मिलते हैं, वैसे रिधि उठ जाती है तो आज मैंने सोचा शांति से बाहर थोड़ा ठंडा ठंडा भी है तो बालकनी में बैठ के ऑयल लगाऊंगी, मज़ा उठाऊंगी इस टाइम का और साथ में बाहर के नज़ारे और मेरे पेड़ पौधे और क्या चाहिए। तो आज मुझ में वो सफाई वाला कीड़ा जाग चुका है। सारे बेड बॉक्स मैंने खाली कर दिए हैं और मैं आज इनकी सफाई करने वाली हूँ। और मेरे दिमाग में ये आ रहा है कि कैसा बेड बनाया है। देखो इसके नीचे एक पलाई जैसी लगा दी है इन्होंने और बस बन गया ये बेड बॉक्स। तो जब लेने गए थे तब मैं भी साथ में थी, पर जब लेने जाते हैं तो you know कितनी एक्साइटमेंट रहती है, तो तब कहाँ देखते हैं ये सब कुछ चीज़ें। जब यूज़ करते हैं तब पता चलता है उनके प्रोज़ कॉन्स और बहुत ज़्यादा गंदा निकला उसके नीचे से। अब मैं थोड़ी सी सफाई कर लेती हूँ इसके बाद। और ये देखिए ये हमारा पूरा बोरिया बिस्तरा निकला हुआ है, इसमें हमारे भांडे बर्तन सब आए हुए हैं, कपड़े लत्ते। तो अब टाइम आया है कि बेड को असेंबल कर लेते हैं, जैसा भी है हमारा है, हमें यूज़ करना है। तो ज़िंदगी में उस पॉइंट पे आ गए हैं कि experience शेयर कर सकते हैं। और मेरा experience कहता है ना कि जैसे आपकी नई शादी होती है या आप कई जगह मूव होते हैं तो बेड बॉक्स ही लेने चाहिए। बहुत ज़्यादा सामान इनमें स्टोर हो जाता है, अभी यूज़ नहीं हो रहा है तो आगे जाके यूज़ होने ही वाला है, क्योंकि घर में चीज़ें आती रहती हैं आती रहती हैं। तो मैंने तो पूरा बेड बॉक्स भर दिया है, अब इसको क्लोज़ करने का टाइम आ गया है। और मैं सच बताऊँ, मन में इतनी शांति हो गई है कि बेड पूरा अंदर से बाहर से साइड से सब जगह से साफ़ हो गया है। तो लगे हाथ फ़्लो फ़्लो में दूसरे बेड का बॉक्स भी साफ़ हो गया। हमारी सोसाइटी मुझे ना बहुत अच्छी लगती है इस मामले में कि यहाँ हर एक फेस्टिवल सेलिब्रेट होता है और आज हनुमान जयंती सेलिब्रेट हो रही है, सुंदर पाठ हो रहा है। तो मैंने कभी अपनी ज़िंदगी में हनुमान जयंती नहीं सेलिब्रेट की, तो आज मौका मिला। तो आज है सैटरडे, छुट्टी है और हस्बैंड को मना के मैं ले आई हूँ D-Mart, जो कि है नोएडा 18 में और हमारे घर से 15 किलोमीटर दूर है। पर पहुँचते पहुँचते एक घंटा लग गया हमें, क्योंकि बीच में इंडस्ट्रियल एरिया है, कंस्ट्रक्शन चली हुई है और वहाँ पहुँचने के बाद पार्किंग की इतनी प्रॉब्लम, यहाँ एलिवेटेड पार्किंग है तो कई गाड़ियाँ ऊपर चढ़ी हुई हैं, नीचे उतार रहे हैं, उनको स्पेस कम है। तो फाइनली जब बहुत देर हमने वहाँ लगा के पार्किंग करी और उसके बाद अंदर गए तो अंदर भी बहुत ज़्यादा भीड़। ये मैंने फ़ाइनल शूट तब लिया जब हम बिलिंग कर रहे थे और थोड़ा सा टाइम था, इसलिए मैं टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती थी। मैंने फटाफट जो उठाना था उठाया और उसके बाद हम लंच करने के लिए आए हैं यहाँ सरपंच बाग में और बहुत थक गए थे सच बताऊँ, और इतनी गर्मी, तो बस हमने लंच किया और बच्चे यहाँ गर्मी में बाहर खेलने निकल गए, मतलब बच्चों को तो कहाँ लगती है गर्मी। तो उसके बाद बस यहाँ से हम निकल गए।
तो फ्रेंड्स आज का दिन मेरा तो बहुत अच्छा गया, मुझे shopping करने का मौका मिला और हम तीन साढ़े तीन बजे के करीब घर आए हैं। सुबह हम साढ़े दस बजे निकल गए थे और हम अभी साढ़े तीन बजे घर पे आए हैं। सब थक गए हैं, सो गए हैं, रिधि भी सो गई है, वो तो बहुत ज़्यादा थक गई थी। तो मुझे नींद नहीं आ रही थी, मुझे लग रहा था कि मैं देखूँ क्या क्या लाई हूँ मैं और।
पता नहीं क्या क्या लेके आई हूँ सच में, मुझे भी पता नहीं है मैं क्या क्या उठा के लेके आई हूँ तो मुझे देखने का बहुत एक्साइटमेंट है।
शाबाश बेटा।
और मैंने बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखी थी ऑनलाइन जिसमें बताते हैं कि D-Mart में बहुत सस्ता सामान मिलता है। क्वालिटी भी अच्छी है सामान की और सस्ता भी है कई कई चीज़ें। और जैसे ग्रॉसरीज़ वगैरह सस्ती मिल जाती है, ऑफ़र्स चले होते हैं। तो ग्रॉसरीज़ के लिए तो हम गए नहीं थे तो हम ऐसे ही मतलब मेरा मन था कि मैं जाके देखूँ कितना सस्ता सामान है और हम गए थे। और हाँ सस्ता सामान है बट थोड़ा किन्हीं किन्हीं चीज़ों की क्वालिटी में भी कंप्रोमाइज़ हो ही गया है तो you know सस्ता भी बोल सकते हैं, जैसी क्वालिटी वैसा ही उसका प्राइस। फ़र्स्ट मैं इस छोटू सी चीज़ से स्टार्ट करती हूँ।
तो ये सिलिकॉन बॉटल cleaning ब्रश है, ये देखिए, इसका ये छोटा सा पता नहीं क्यों है, ये थोड़ा बड़ा होना चाहिए था बट चलिए ठीक है। तो ये मुझे एट्टी रुपीज़ का पड़ा है। मैं इसको यहाँ को रख देती हूँ। सेकंड है ये, और इसमें कटलरी वगैरह रखते हैं आपके। में चम्मच और सब चीज़ें रख सकते हैं, फोक वगैरह, देखिए यहाँ बना भी है। कई लोग अपने आप बनाते हैं डीआईवाई करके। तो इसको भी मैं ओपन करती हूँ। ये मुझे कितने रुपीज़ का पड़ा है? ये वन टेन रुपीज़ का पड़ा हुआ है। तो इसको ओपन करते हैं। अगर मेरी मम्मी देख रही होगी तो मेरी मम्मी बोलेगी, ये तो पचास रुपये का भी नहीं है। सॉरी, पर ये एक सौ दस रुपीज़ का है। मुझे भी थोड़ा महंगा लग रहा है। तो ये इस तरह से है और मैं इसको यूज़ करके भी बताऊंगी। इसके नीचे देखिए, यहाँ से पानी निकलने के लिए है, पर नीचे ट्रे होना ज़रूरी है मेरे ख्याल से, ऐसे नहीं है ना। तो एक्चुअली क्या था ना, मैंने ये ले लिया था और फिर मुझे ये दिखा तो मुझे लगा ये सस्ता है, ये लेना चाहिए, पर इसको मैं वापस कर रखना भूल गई।
जाके इलाज करो।
तो ये भी आ गया है साथ में। तो ये वाला भी कितना सुंदर है देखिए, इसमें भी कुछ भी डाल सकते हैं, ब्रश वगैरह डाल सकते हैं और भी जैसे चम्मच, फोक वगैरह। तो ये देखिए, ये चालीस रुपीज़ का है, एस पी सेल प्राइस मतलब। तो ये थर्टी नाइन रुपीज़ का मुझे पड़ा है। अच्छा है ना इसका कलर ब्लू ब्लू, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो ये मैंने नेक्स्ट लिया हुआ है, जैसे इसमें दिखाया हुआ है ना कि कैसे बॉटल्स वगैरह रखी हुई हैं, तो मैंने इसीलिए ये लिया है। ये देखिए नाइन्टी रुपीज़ का है ये, बट इसकी क्वालिटी अच्छी है। एक मैंने ये रैक ली है, ये जो होती है थ्री लेयर स्टोरेज रैक है, ये इस तरह का आएगा ये बन के फ़ोटो। तो इसको भी मैं किचन में ही यूज़ करने वाली हूँ। तो ये वन सेवेंटी रुपीज़ की है ओनली। और
तो ये हुआ देखिए फाइनली इस तरह से रेडी हुई है और बहुत सुंदर लग रही है, मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है। बाकी यूज़ करके मैं दिखाऊंगी आपको। ये स्प्रे बॉटल, और अभी मैंने ये टेस्ट करके भी नहीं देखी है, कई कामों के लिए आ जाती हैं ये स्प्रे बॉटल्स, बट आपको ध्यान रख, ये ठीक है। इसमें देखिए ये चीज़ होना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है ना, इसमें फंस जाती है चीज़ें, फिर यहाँ भी फंस सकती हैं, तो फिर चलना बंद हो जाता है। तो फोर्टी नाइन रुपीज़ की पड़ी मुझे ये बॉटल और ये इस तरह की है, तो ठीक है। मैंने ये एक कंटेनर, ये एक्चुअली ग्लास की तरह लगता है बट ये प्लास्टिक का ही है, टूटेगा नहीं क्योंकि मेरे जैसे प्राणी तोड़ देते हैं चीज़ों को। और ये थोड़ी कॉस्टली है ऑब्वियसली, अगर क्वालिटी अच्छी है तो थोड़ा सा कॉस्टली भी होगा। ये वन सेवेंटी नाइन की है, इतना सा बॉक्स है वन सेवेंटी नाइन का और इतनी बड़ी ये वन सेवेंटी की। ऐसे कंपेयर नहीं करना चाहिए, मूर्ख लोग करते हैं ऐसे कंपेयर।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं?
तो ये देखिए बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है ये, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे कुछ भी डालना है ना इसमें तो इसमें डाला जा सकता है, ब्रेड्स वगैरह। काफ़ी हाइट है इसकी, ये इस तरह की काफ़ी हाइट है, एकदम एयर टाइट हो जाता है, इसमें चीज़ें रखी जा सकती हैं। बहुत ही अच्छा है ये बॉक्स। एक ये, ये वन फोर्टी नाइन रुपीज़ का है, इतनू सा। मुझे लगा ये पचास रुपीज़ का है, नहीं, पर ये अच्छा भी है। देखिए जैसे कभी ऋषि को देना होता ना तो देखिए ये बहुत अच्छा है, एकदम ऐसे टाइट बंद हो जाता है, तो इसलिए मैंने ले लिया ये। और ठीक है, क्वालिटी इसकी अच्छी है, ऑब्वियसली महंगा भी है। उसके बाद ये ली हैं चार कटोरियाँ, इस तरह की कटोरियाँ हैं, देखने में सुंदर लग रही हैं, बट ज़्यादा इसका इनका वेट नहीं है। देखिए एक थर्टी नाइन रुपीज़ की पड़ी है, बहुत कम कटोरियाँ थी। You know कई कटोरियाँ होती हैं स्टील की, यहाँ से बीच से उनमें क्रैक पड़ जाता है, टूट जाती हैं, तो वैसा हो गया था, इसलिए कटोरियों की ज़रूरत तो थी ही चाय पीने के लिए। छन्नी ली है ये, इसमें डबल लेयर है छन्नी में, तो ये अच्छी है। और वैसे भी ये प्लास्टिक की तो यूज़ नहीं करनी चाहिए, स्टील की अच्छी होती है, तो इसलिए मैंने दो ले लिए। एक मेरे पास प्लास्टिक की है, मैं यूज़ कर रही हूँ उसको, तो मुझे जब भी मैं यूज़ करती हूँ मुझे बहुत ही ये लगता है कि यार क्यों कर रही हूँ, तो इसलिए मैंने नहीं ले ली है। और नेक्स्ट मैंने लिया है ये पतीला, तीन सौ दस रुपये का पड़ा ये मुझे, और अब पता नहीं सस्ता है या महंगा है।
मस्त जोक मारा रे या हंस रे हलकट हंस।
थ्री टेन रुपीज़ का है। आगे गेस कर लीजिएगा, सस्ता है, महंगा, मुझे देखना पड़ेगा ऑनलाइन कितने के मिलते हैं। बट ऑनलाइन का वही है ना, फिर आप देख नहीं सकते क्या क्वालिटी आपको मिल रही है। यहाँ ऐसा है कि क्वालिटी तो दिखने को मिल रही है ना तो वो तसल्ली रहती है। क्वालिटी अच्छी है इसकी, ठीक है। ज़्यादा भारी नहीं है, भारी वाले भी थे तो वो उनका प्राइस भी भारी हो जाता है फिर। तो ये हल्का फुल्का है बेचारा, थ्री टेन रुपीज़ का, ठीक है। और ये लिए हैं कॉफ़ी मग्स, एक सौ उन्नीस रुपये का एक मग। आई थिंक इतना ही महंगा होता है क्या? मैंने तो अभी प्राइस देखा, एक सौ उन्नीस रुपये का एक मग। अच्छा हुआ तीन ही लिए, वरना तो मैं बहुत ज़्यादा लेने वाली थी। क्वालिटी अच्छी है, मैंने तो सोचा था टूट गए होंगे रास्ते में आते आते। और नेक्स्ट है ये प्लेट्स, छोटी छोटी प्लेट्स हैं ये, थर्टी नाइन रुपीज़ की एक है। तो इस बार होता है छोटा सा आपको स्नैक वगैरह किसी को सर्व करना होता है, तो हमारे पास है ही नहीं था कुछ, प्लेट्स में सर्व करते थे स्टील के प्लेट में, तो इसलिए मैंने ये छोटा सा क्या बोलते हैं इनको प्लेट्स ले ली हैं। तीन ही ली फ़िलहाल के लिए काफ़ी हैं, इतने मेहमान हमारे घर में आते नहीं हैं कि मैं नमकीन सबको सर्व कर दूँ इतनी ज़्यादा।
ऐसे तो नहीं होता है।
एनीवेज, तो ये लिए हैं मग्स लिखा है इस पर, बट ये चाय के लिए लिए हैं मैंने कप्स। अकेले भी मिल रहे थे पर मैंने इकट्ठे पैक ठीक है, वरना बैग में तो टूट ही जाने थे ये सारे। तो इनको खोल के देख लेते हैं क्योंकि अब ये यूज़ ही होने वाले हैं। अब ब्लू कलर में, और ब्लू कलर तो मेरा फेवरेट है, और इतनी भीड़ थी तो मैं और ऑप्शन देख नहीं पाई क्या क्या है उधर। तो ये इस तरह के कप्स हैं, चाय के कप हैं ये। कैसे लगे? अच्छे लगे ना? सेवन हंड्रेड थर्टी सिक्स के हैं ये। मेरे ख्याल से और जगह भी सस्ते मिल ही जाते हैं, फाइव हंड्रेड तक तो कप्स मिल ही जाते होंगे। <laughs> तो जब भी shopping में जाती हूँ बहुत एक्साइटेड हो जाती हूँ मैं, मतलब थोड़ा प्राइस तो देखना चाहिए, कंपैरिजन तो करना चाहिए, पता तो होना चाहिए कि कौन सी चीज़ कितने रुपीज़ में आती है। बट चलिए ठीक है। ये टू फिफ्टी रुपीज़ के ए, एक है, टू फिफ्टी रुपीज़ का एक है, तो ये मैंने दो ऋषि के लिए लिए हैं। लास्ट चीज़ क्लॉग्स लिए रिद्धि के लिए, और ऋषि ने पहना दिया, और देखिए अभी तोड़ दिए ये, पैसों का कचरा कर दिया एक ही मिनट में।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
ठीक है, इसको मैं यहाँ करके ना इसको जोड़ने वाली हूँ। तो मैं नहीं बोलूँगी कि D-Mart से बहुत सस्ता सामान मिलता है, हाँ ग्रॉसरी सस्ती मिलती होंगी और कुछ प्लास्टिक का सामान भी सस्ता मिलता होगा, बट और चीज़ें तो वही लगा मुझे प्राइस।
तो फ्रेंड्स बड़ी इच्छा थी D-Mart जाने की और वो इच्छा भी पूरी हो गई और पता नहीं आगे कब जाना होगा जाना होगा भी कि नहीं होगा क्योंकि इतने दूर जाके थक गए हम तो। और मे बी आने वाले सालों में यहीं आसपास में कहीं खुल जाए बट experience अच्छा था ओवरऑल। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज का वीडियो ख़त्म करती हूँ। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आपसे मिलती हूँ अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए।
Bye bye.